हेलो दोस्तों मेरे नाम पुश्पेंदर है और आप सभी का E-Mentors में स्वागत है आज हम डिस्कस करेंगे SSC CGL 2018 के मेंस पेपर को आज जो हमारे पेपर होगा वो 11 सितंबर का होगा जो की 5 पार्ट में कवर किया जाएगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला कुशन A and B can do a piece of work in 6 days and 8 days तो A और B किसी काम को 6 दिन में और 8 दिन में करते हैं तो इनकी efficiency कितने जाएगी? 4 and 3 फिर बोला क्या है? With the help of C, they can complete a work in 3 days अब A और B और C तीनों मिलकर के काम 3 दिन में खतम कर रहे हैं तो इनकी efficiency तीनों की कितने जाएगी? 8 A की individual efficiency 4 है B की individual efficiency 3 है और तीनों की efficiency 7 है तो यहां से C की efficiency कितने जाएगी? 1 फिर बोला क्या है 1848 रुपए वो तीनों मिलकर के कमाते हैं तो हमें पता है कि जो भी उनकी earning होगी वो efficiency की हिसाप से होगी अगर A सबसे ज़्यादा काम कर रहा है तो A को सबसे ज़्यादा रुपए मिलेगा तो इस हिसाप से अगर दिखा जाए तो total efficiency कितनी है? जो 1848 के equal है तो एक की efficiency से अगर काम करेंगे तो कितना रुपए मिलेगा? 8 to the 16, 8 to the 24, 8 to the 18 और हमें निकालना क्या है? What is the share of C? तो C का efficiency यह एक है एक की value आजाएगी 231 ठीक है? चलिए next question देखते है देखिए दिया हुआ है if a 9 digit number इतना is divisible by 72 ठीक है? तो 72 divisible है इसका मतलब यह 8 into 9 को represent करता है इसका मतलब यह नमर 8 को भी divide करेगा और 9 को भी divide करेगा तो 8 के divisibility क्या होती है? last के 3 numbers divisible होने चाहिए किसी भी संख्या को अगर last के 3 digit number 8 से divide हो रहे है इसका मतलब पूरी संख्या 8 से divide हो जाएगी तो यह बाद चेक करते है 7, 8, Y upon 8 8, 9, 72 6, तो 6 Y है यहाँ पर अब हमें क्या चाहिए है यहाँ पर? कि 8 पूरी तरह से यह divide हो जाए तो Y की value क्यों हो सकती है? 4, इसके लावद तो कुछ हो नहीं सकती तो यहाँ से तो Y is equal to 4 आ गया अब 9 की divisibility चेक करते हैं 9 की divisibility क्या होती है? sum of digits अगर 9 से divide हो रहे हैं तो इसका मतलब वो पूरी संक्या 9 से divide हो जाएगी तो जहाँ जहाँ 9 है आपको वहाँ वहाँ काड़ दॉप 9 6, 3, 9 और तो है नहीं कहीं तो 8, 3, 11, 11 और 7, 18 18 और 8, 26 और 4, 30 तो 30 प्लस X यह divide होना चाहिए 9 से तो 9 से divide करेंगे तो 3 प्लस X आएगा X की value क्या हो सकती है? 6 6 प्लस 3 क्या हो जाएगा? 9 हो जाएगा तो यह 9 से divide हो जाएगा तो यहाँ से हमारे पास X की value क्या जाएगी? 6 और Y की value क्या जाएगी? 4 तो value हैं आपर output कर देंगे तो 6 into 6 plus 7 into 4 under root 36 plus 28 is equal to 64 under root is equal to 8 ठीक है? तो चलें नेक्स question देखते हैं 1 year एगो the ratio of age in years of A to B was 4 to 3 A और B की जो IU है उनका ratio एक साल पहले 4 is to 3 था ठीक है? यह एक साल पहले का है the ratio of the respective ages 3 years from now will be 6 is to 5 तीन साल बात जो ratio होगा वो 6 is to 5 होगा ठीक है? अब देख लेते हैं यहाँ पर जो common difference है वो same है क्या? यहाँ पर 1 यहाँ पर 1 यह 2 यहाँ पर भी 2 इसका मंदब 4 का gap है 4 साल का तो 2 की value क्या जाएगी? 4 1 की value जाएगी? 2 जब 1 की value 2 आ जाएगी तो 6 की value कितने जाएगी? 12 और 5 की value कितने जाएगी? 10 यह जो 12 12 और 10 आया है यह age आई है अभी से 3 साल बात की ठीक है? पूछा क्या गया है What is the value of respective ages of A and B 9 years from now? देखिए यह 3 साल अभी से 3 साल बात की है और पूछा गया है 9 साल बात तो यहनि कि 6 years और हमें add करना पड़ेगा यहनि कि 2 में क्या करना है? 6 add कर देंगे तो यहाँ पर क्या जाएगा? इन एक कोडिलेटरल A, B, C, D the bisector of angle A and angle B meet at O एक कोई कोडिलेटरल है ए A है, B है यह C है, यह D है ठीक है? बोलागे है the bisector of angle A angle A का bisector लिया और angle B का लिया ठीक है यह O पे मेट कर रहे हैं और A O B दिया हुआ है 64 ठीक है find angle C and D यह alpha माल लो और यह beta माल लो तो मैं alpha plus beta की value पता करनी है ठीक है तो देखो alpha plus beta की value सीधे सीधे आ जाएगी क्या जाएगा double of A O B A double of A O B ठीक है यानी कि 128 आप आया कैसे मैं आपको इसका पूरा detail solution देता हूँ ठीक है चलो माल लेते हैं color chain कर लेते हैं माल लेते एक figure दिया हुआ है A B C D यह हमारे पास O है यह angle by center है यह कुछ भी माल लो 64 दिया हुआ है तो 64 माल लेते हैं इसको माल लेते हैं X इसको माल लेते हैं X यह Y तो यह भी Y हो जाएगा तो यह इस triangle के गर बात करें तो X plus Y plus 64 क्या हो जाएगा 180 degree X plus Y कितना हो जाएगा 180 degree minus 64 which is 116 अब X plus Y इतना आ गया है अगर हम इसमें 2 का multiply कर दें 2X plus 2Y is equal to 232 ठीक है यहनि कि इसकी और इसकी value मारे पास कितनी आ गई है 232 तो जो बचा हुआ angle है यानि कि alpha plus beta plus angle A plus angle B बराबर क्या हो जाएगा 360 किसी भी quadrilateral का angle कसंद केतना होता है 360 तो यहाँ पर हम लोग 2X और 2Y क्या है इनकी value है तो alpha plus beta plus 232 is equal to 360 यह माइनस उधर चलाएगा तो 128 आ जाएगा alpha plus beta ठीक है यह तो एक basic solution हुआ ठीक है अब देखते हैं थोड़ा नया तरीका जिससे आपको एक चीज सीखने को मिलेगी कि figures को हम लोग कैसे observe करें कि यह सही है यह अगलते ठीक है मान लते हमने एक सेम ऐसे ही figure बना दिया जैसे मैंने पहले बनाया था A, B, C, D ठीक है यह मारे पास angle by sector है ठीक है अब मैं क्या कर रहा हूँ construction कर रहा हूँ यहाँ पर मैंने A, D को थोड़ा सा proceed किया आगे तक और B, C को भी proceed किया ठीक है मान लेते हैं यह point E है यहाँ पर कितना आपास 64 अब आपको एक property ध्यान में आ रही होगी कि किसी भी triangle में अगर angle by sector किसते हैं किसी दो angles के वो point meet करते हैं ओ पर यह A होता है, यह B होता है, यह C होता है तो यह वाला angle निकालने को होता था तो angle O क्या होता था, 90 plus alpha by या A by 2 यह होता है न, याद आ रहा है कुछ तो सेम दोखो, इसी दर है, यहाँ पर भी है लेकिन एक चीज़ observe करिए angle O जो है यहाँ पर वो कैसा आ रहा है obtuse आ रहा है कैसा आ रहा है, obtuse आ रहा है हमने बना तो दिया यहाँ पर डियाग्राम लेकिन actual डियाग्राम यह नहीं होगा ठीक है, डियाग्राम क्या होगा मैं बताता हूँ actually यह है क्या यह हमारा x center है, जब भी acute बने, angle by center से हमेशा in center ही नहीं बनता है, x center भी बन सकता है तो याद रखना, in center में हमेशा क्या होता है obtuse होता है और x center में हमेशा क्या होता है acute होता है, ठीक है याद रखना, चाहे लिख लिजे कहीं पर point बना लिजे तो मैं इसका जो actual figure है वो बताता हूँ इसका actual figure बनेगा ऐसा नीचे से थोड़ा सा compact बनेगा ठीक है, angle A, B, C, D A, O, B यह 64 है, अब मैं क्या करूँ construction नीचे की तरब करूँ, पहले उपर की तरब किया था अब मैं नीचे की तरब करूँ ठीक है यह माल लीजे F point है, अब आप triangle किस में देखेंगे A, B, F में देखें A, B, F में क्या होता था यह हमारे angle by set होता था यह भी angle by set होता था यह O होता था, यह angle A है तो यहाँ पर हमें इसकी value पूछे जाती थी तो क्या होता था, angle B, O, C is equal to 90 minus angle A by 2, होता था था ना तो देखेंगे, यहाँ पर 90 minus है 90 से कुछ angle कम हो रहा है, इसका मतलब यह क्या है acute है, तो यहाँ पर यह figure सही है, हमारा 64 क्या acute angle है, तो इसका मतलब जो figure बनेगा हमारा, यह बनेगा, लेकिन अब मैं क्या बताने वाला हूँ आपको यह X माल लो यह भी X है यह भी Y है, यह भी Y है, यह 64 है मैं यह कहना चाहता हूँ कि जब भी ऐसा figure quadrilateral आपको दिया जाए और आपके उपर के जो दो adjacent angle है, वो पूछे जाए तो हमें figure से मतलब नहीं है मतलब irrespective of figures answer हमेशा क्या होगा, alpha plus beta is equal to twice of angle A, O, B ठीक है, यह हमेशा follow होगा, चाहे वो figure कैसा भी बने, इस चीज के में परवान नहीं है लेकिन जो मैंने चीज बताई है वो थोड़ी एक additional information है कि diagram को हम लोग कैसे judge करें, कि यह सही है, कि गलत है ठीक है, अब मैं कहें दूँ कि यह line अगर ऐसे cut कर रही है मालनो यह line ऐसे है यह हमारा C हो जाए और यह D हो जाए ठीक है ना, यह कुछ भी मालनो यह भी बीटा मालनो, यह alpha मालनो अभी भी हमारा alpha plus beta क्या आजाएगा twice of each, मतलब irrespective of figures, answers should be same यह हमारी property है, ठीक है तो चलिए इस पर बहुत detail discuss हो गया, चलिए next question देखते है देखे, question number 5 दिखा हुआ है यह main चीज है हमारे पास तो 8 monthly है तो हम लोग इसको yearly में solve करने कोशिश करेंगे तो 8 month को अगर हम 12 month में change करेंगे तो multiplying factor क्या होगा 1.5, ठीक है न, 15 is the 120 तो हमारे पास multiplying factor 1.5 आगया इसका मतलब हम time में क्या करेंगे 1.5 का multiply करेंगे, तो 3 years आ जाएगा और rate में हम लोग divide करेंगे 1.5 का तो 8, 8% तो कुल मिलागे अब करना क्या है 3 years का compound interest निकालना है 8% की rate ठीक है तो मैं कैसे करता हूँ मैं इसको pascal triangle से करूँगा pascal triangle 3 years का होता है 331 तो आप मैं करने क्या वाला हूँ इस principle का 8% पहले निकालेंगे तो 8, 5 is a 40 8, 2 is a 16, plus 4 20, 8, 1 is a 10 8, 3 is a 24, plus 5 तो हमारे पास 2500 आया है, ठीक है ना आप 2500 का again 8% निकालेंगे तो 25, 8 is a 200 फिर 8% निकालेंगे तो 16 अब क्या करेंगे, multiply कर देंगे तीन होगा, और फिर बाद में add कर देंगे तो हमारे पास कितना है है 6, 1, 1, 8 ठीक है, पहला आंसर तो ये थो था हमारा proper solution अब हम discuss करेंगे थोड़ा सा smart approach ठीक है, तो चले देखते है हमारे पास rate आगी ठीक है, 8% rate आगी, हमें ये सब नहीं करना पड़ेगा 8% rate को क्या ले सकते हैं हम लोग 2 by 25 ठीक है, यह हमारा interest है, 25 principle है amount क्या बन जाएगा, 27 upon 25 अब amount हमारे पास क्या है multiple line factor, 27 इसका मतलब क्या है हमारे पास, 9 इसमें छुपा हुआ है, इसका मतलब जो भी हमारा amount होगा उसमें 9 जरूर होगा, यानि 9 से divisible होगा, यह पक्की बात है ठीक है, अब हमारे पास निकालना क्या है, compound interest तो amount कैसे आएगा, भाई principle को compound interest से जोड़ देंगे तो क्या जाएगा, amount आजाएगा अब 9 से divisibility इतनी easy है कि कोई भी निकाल लेगा यहाँ देखेंगे कि 9 से divisible होने के बाद कितना remainder आता है, ठीक है तो 5, 3, 8, 1 यानि 2 remainder आ गया, ठीक है अब हमारे पास 7 remainder चाहिए 9 से divisible होने के लिए 7 remainder चाहिए तो 7 देख लो किस option में हमारे पास 7 remainder दे रहा है तो 8, 1, 9, 7 आ गया, इधर 8, 1, 9, 6 आ गया, 8, 1, 9, 6 आ गया, 8, 1, 9, 11, फिर 2 यानि कि सिर्फ और सिर्फ इस पहले option में 7 remainder दे रहा है यानि कि पहला ही answer correct होगा, ठीक है I hope आपको समझ में आ गया होगा, नहीं आया है तो ए बार दुबार आप इस वीडियो को देख लीजेगा तो start करते हैं, next, sorry, next question क्यों और हम लोग चलते हैं 6th question when the price of an item is, the price of an item was reduced by 25%, then its sales was increased by x%, if there is an increase of 20% in the receipt of the revenue, then the value of x revenue क्या होता है मारे पास, price into sale, ठीक है न, तो revenue एक तरह से कहा जाए, तो total change हो जाएगा मारे पास यानि कि 25 और x का जो total change होगा, वो मारा 20 की इकल होगा, तो इसको हम लोग, या तो a लेट कर लो, इसको b लेट कर लो, तो formula क्या होता है, a plus b, plus a b by 100 is equal to, जो भी हमारा पास resultant आता है, तो यह reduce होगा है, यानि कि minus 25, यह increase होगा है x से, तो x minus 25x upon 100 is equal to 20%, यह हमारे पास 4 हो जाएगा, 25 वदर चला जाएगा, और यह 4 LCM होके, 3x by 4 is equal to 45, x is equal to 15, 4 is a 60, तो हमारे पास x की value क्या जाएगी? 16, ठीक है, एक तो यह तरीका है, दूसर तरीका यह है, कि इस 25 को क्या ले सकते हैं, हम लोग reduce हो रहा है, यानि कि reduce होने के बाद value कितने हो जाएगी? 3 by 4, अब यह value हमारे पास x percent increase हो रही है, नहीं पता कितनी हो रही है, और resultant कितना देना है? 20 percent increase, 20 percent increase का मतलब क्या हुआ? 1 by 5, यानि कि 6 by 5, ठीक है? तो यहां से भी हम लोग x के value निकाल सकते हैं, x is equal to 8 by 5, 8 by 5 का मतलब क्या हुआ? increase कितने का हुआ? 3 का over 5, यानि 3 by 5 into 100 is equal to 60 percent, ठीक है? तो दोनों method है, दोनों method में जो आपको अच्छा लगे, वो आप use कर लिजे, चलिए next question देखते हैं, देखिए, 7th question दिया हुआ है, pipe A, B, C can fill a tank in 30, 40 and 60 hours respectively, A, B, C, 30 hour में, 40 hour में, 60 hour में बढ़ते हैं, LC मा जाएगा 120, efficiency हो जाएगी 4, 3, 2, ठीक है? दिया हुआ, pipe A, B, C are open at 7, 8 and 10 a.m, 7, 8, 10 a.m respectively on the same day, when will the tank be full? तो, सबसे पहले, A को 10 बज़े तक चलाते हैं, ठीक है, देखते हैं कितना बढ़ते हैं, 10 बज़े तक कितना चलेगा, 3 hours, तो 3 hours से यह हमारा बढ़ते हैं, 12, फिर 8 को 2 hours चलाएंगे, B को, तो 3 into 2, यानि total बढ़ते हैं कितना, 12 plus 6, 18, यानि 18, 18 लिटर पानी जो है, वो भर तो, रिमेनिंग कितना बचे हैं, हमारे पास, 102, आप 102 क्या करेंगे, तीनो एक साथ भरेंगे, यानि कि 4 plus 3 plus 2, 9 की एफिसेंसी से, तीनो काम करना स्टार्ट कर देंगे, 10 बज़े के बाद, तो 9 बज़े 9, 9 बज़े 9, 3 upon 9, यानि कि 1 upon 3 into 60, यानि 11 hour, 20 minute, में पूरी टंकी भ भर जाएगी, 10 बज़े के बाद, तो, at what time, the tank be full, तो 10 बज़े के बाद, 11 hour, 20 minute, add कर देंगे, तो, ये कितना हो जाएगा, 21 hour, 20 minute, 21 hour किसको बोलते हैं, 9 को, ठीक है, तो 9 बज़े, 20 pm पे, तैंकी पूरी क्या हो जाएगी, फिल हो जाएगी, I hope, समाज में आ गया होगा, next question देखते हैं, देखे, question number 8 दिया होगा है, if the radius of the sphere is increased by 4 cm, its surface area is increased by 4, 6, 4, 5 cm2, what is the volume of the original sphere, तो, मान लेते हैं, पहले जो radius थी, वो r थी, अब जो radius हो गई है, वो r प्लस 4 हो गई है, जिसके current surface area भी इंक्रीस होगा है, तो, अब formula क्यों होता है, surface ही रहेगा, 4 pi r square, तो, r यहाँ पर क्या है, r प्लस 4, इन्होंनों को जो difference आएगा, वो हमारे किसकी को लोगा, 4, 6, 4 pi, ठीक है, तो pi से pi cancel हो जाएगा, और 4 common हो जाएगा, r square प्लस 16, प्लस 8 r, minus का r square, 4 common हो जाएगा, यहाँ पर, 4, 4, 6, ठीक है, यह किसकी को लोगा, 1, 6, r square से r square cancel हो जाएगा, 8 r is equal to क्यों जाएगा, 100, r कितना जाएगा, 25 by 2, ठीक है, तो r, r हमारे पास आगया, अब हमें निकालना क्या है, what is the volume of the original sphere, तो sphere का formula क्यों होता है, sphere के volume का, 4 by 3, pi r cube, तो 4 by 3 into pi into r कितना है, 25 by 2, 25 by 2, 25 by 2, 4 से 4 कट गया, 3 to 6, अब 25 का cube कितना होता है, 1, 5, 6, 2, 5, अगर याद है तो ठीक है, निक तो multiply कर लीजिगा, हमारा answer आजाएगा, ठीक है, चलिए next question देखते हैं, चलिए 9 question देखते हैं, लिखा हुए, Radha marks her good 25% above the cost price, she sells 35% of the good at mark price, 40% at 15% discount, and the remaining at 20% discount, what is the overall percentage gain, लिखा हुए 25% उसने mark up किया है, सभी cross price पर, ठीक है, तो हमें करना क्या है, माल लेते हैं कि 100 goods उसने लिए है, 35% goods at mark price percent किया, यहीं कि 35 को mark price यहीं कि 25% above 1 by 4, यहीं 5 by 4, ठीक है, फिर बुलाग है 40%, 40% मतला 40 को पहले mark up किया है, 4 by 5, फिर discount दिया है 15%, तो 15% क्या लिखेंगे, 3 by 20, यहीं 17 by 20, फिर बुलाग है remaining, अब remaining कितने बचे, 35, 40, 75, तो बचे हुए 25, तो 25 को पहले mark up किया है, फिर discount दिया है 20%, 20% यहीं 1 by 5, यहीं 4 by 5, ठीक है, अब सबको क्या करेंगे, एड कर देंगे, तो 4 से 4 अगरी है, 5 से 5, और 5, 4 जा, 4, 10, 5, 2, ठीक है, यह कितना हो गया, 175 by 4 plus 85 by 2 plus 25, 4 else हम अजाएगा, 175 plus 170 plus 100, तो यह हमारा कितना हो जाएगा, 17, 17, 3, 4, यहीं कि 4, 4, 5 upon 4, यह काटेंगे, तो 1, 1, 1, 1.25, यहीं कि जो हमारा final price आया है, 100 से कितना ज़्यादा आया है, 11.25, तो हमारा profit gain कितना हो जाएगा, 11.25, ठीक है, चलिए, next question देखते है, 10th question, देखे, 10th question, लिखा हुआ है, अनु sold an article for 480 at some profit, had he sold it for 400, then there would have been a loss equal to one third of the initial profit, मतलब पहले ही profit हो रहा है, और बाद में loss हो रहा है, यहीं कि CP हमारा in between रहेगा, यहीं कि यह हमारा 480 पे profit कुछ हो रहा होगा, और फिर इसने क्या किया है, 400 पे बेजने पर उसको loss हुआ है, तो बोल गया है कि जो loss है, वो equal है कि इसके, 1 third of the initial profit, यहीं initial profit हमाल लेते हैं 3x, तो loss कितना हो जाएगा, x, ठीक है ना, तो आप हम देखेंगे कि यहाँ पर gap कितना है, 80 का, और यह gap कितना है, 4x, तो 4x is equal to 80, x is equal to 20, यहीं 20 क्या है हमारे पास, loss है ना, तो 20 loss है, SP 400 तो CP कितना जाएगा, 420, खत्म, next question, चलिए 11 question दिखते हैं, इना triangle ABC, D and E are the point on the side, AB and BC, यह triangle है हमारे पास, ABC, D हमारे पास है AB पर, okay, and E हमारे पास BC पर, और दिया हुआ है DE जो है पहलल है AC के, AD की value है 5, DB की value है 3, what is the ratio of the area of this and this, okay, तो यह दोनों क्या हो जाएगे हमारे पास, corresponding हो जाएगे, नहीं similar हो जाएगे, दोनों triangle similar है, तो similar में क्या होता है, side का square का ratio होता है, वो area के equal होता है, तो side square यहनी कि 3 है, तो 3 का square यहनी 9, यहनी कि इसका area केतना हो जाएगा, 9 हो जाएगा, और पूरी side का square करेंगे, यह 5 plus 3, 8, 8 square, यहनी पूरे triangle का area केतना हो जाएगा, 8 square है 64, हमें निकानना कि आई यह वाला, तो पूरे का 64 है, माइनस 9 करेंगे, क्या हो जाएगा, 55, तो ratio क्या पूचा था, इसका और इसका, यहनी कि 9 इस तू 55, easy था यह, next question, 12 है, DI का question है, the given pie chart shows the breakup of the total number of employee of the company working in a different office, A, B, C, D, total number, इपना, ठीक है, if 40% of the number of employee in office A, in office A, are shifted equally to office B and E, B कहा है यह, और E यह, ठीक है, then what is the difference between the number of employee in B and C, यहनी E के बारे, E के बाद क्या है, C को change कर दिया गया है, ठीक है, तो 40% of number of 126 का 40% निकालेंगे, ठीक है, कितना जाएगा, चाचाओ को 24, चाओ दुनिया, दू, 10, 4, 5, 50.1, अब बोला गया है, यह, डिवाइड हो करके, equally डिवाइड हो करके, B और E पर चले गए, तो डिवाइड करने बाद किलना हैगा, 25.2, डिग्री, तो हम लोग डिग्री पर अभी चलना है, ठीक है, हर चीड डिग्री पर है, तो 25 हमारे पास चले गए, B में, बनी, B के पास कितना होगा है, 18 प्लस 25, 25.2, तो कितना हो जाएगा, 43.2, ठीक है, और C का पूछा है, तो C के पास तो गए नहीं, तो C के पास कितना है, 54, ठीक है, तो इन दोनों के निकलना है, difference निकलना है, तो difference क्या जाएगा, 10.2 डिग्री, ठीक है, है, 10.2 डिग्री हमारे पास difference आया, total number of employee कितनी है, 2400, तो इसको पहले 360 डिवाइट करेंगे, ताकि हमारा पास percentage है और percentage किसका निकलना है, 2400 गा, तो इसको काटेंगे, 12, 36, 12, 24, तीन से कटेंगे, तीन दर करनों, तीन से को 12, और यहां पर किना आजएगा, 34 into 2, कुछ गलत हो गया, 54, 8, अचा, यहां पर 8 होगा, sorry, difference करेंगे, तो यहां पर 8 हो जाएगा, तो 339 और 36, यानि 3.6 into 220 करेंगे, तो कितना आजएगा, 72, तो मैंने पास यह अंसर, ठीक है, तो next question देखते है, 13 question, लिखा हुए, PQRS is a cyclic quadrilateral, तो एक PQRS बना लेते हैं, यह P है, Q है, यह R है, यह S है, फिद यह हुए, PQ 14.4 है, R, QR 12.8 है, SR 9.6 है, PR byset QS, PR जो है, वो byset कर रहा है QS को, यानि यह S के equal हो गया, यह intercept point O माल लेते हैं, what is the length of PS, इसकी value find करने हैं, ठीक है, तो मैं इसको, आपको दो दरीके से बताऊंगा, पहला होगा similarity से, और दूसरा होगा sign law से, और तीसरा जो method होगा, वो generalization होगा, मतलब जरूरी नहीं है कि SO और OQ बरावर हो हो, हर question में, SO और OQ का ratio भी आपको given हो सकता है, 1 is to 2, या 2 is to 3, ठीक है, तो वो generalization किसी भी ratio के लिए valid होगा, जिससे आप आसानी से solve कर सकते हैं, तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ similarity से, तो देखिए, माल लेता है ये theta है, ये भी theta है, क्यों क्यों क्योंकि PQ, PS क्या है, same chord है, same chord circumference पर क्या होता है, same angle होनाता है, ये तो पता ही आपको, ये alpha माल लेता है, तो ये भी alpha होगा, अब हम बात करते हैं, ट्रेंगल P.O.Q और ट्रेंगल S.O.R.G यह दोनों अपस में क्या है? सिमिलर है क्योंकि ठीटा ठीटा और यह वर्टिकल एपोजेट इकल होगे तो अब इनमें रेशियो लगा देंगे P.Q यहीं 14.4 अपॉन S.R. 9.6 is equal to यहाँ पर ठीटा के सामने क्या है? P.O. है यहाँ पर ठीटा के सामने क्या है? S.O. है ठीक है? इसको 12 काटेंगे यहाँ कि P.O. और S.O. कितना आगया? 3 to 2 आगया ठीक है? इसके बाद अगर P.O. 3 है तो यहाँ पर 3X ले लो S.O. 2 यहाँ 2X ले लो. constant term कुछ भी ले सकते हैं. अगर यह S.O. 2X आ गया तो यहाँ पर O.Q. बीट क्या हो जाएगा? 2X हो जाएगा है क्योंकि यह आपस में equal हो गया है. ठीक है ना? अब हम फिर से इन दोनों triangle की बात करेंगा है. यहाँ कि S.O. S.O. P. की और R.O. Q. की यह दोन आपस में क्या है? similar है क्योंकि alpha है और यह वर्टिकल एपोजट तो यहाँ पर P.S. यहाँ कि X आपॉन 12.8 12.8 is equal to यहाँ पर alpha के सामने क्या है? 3X है. S.O. यहाँ पर हम लोग K मर लेते हैं? क्योंकि X हम अल्रेडी ले चुके हैं. तो 3K अपॉन 2 के के से कड़ कड़ गया? यह 6.4 तो X के लिग गया देगी 19.2 यह तो पहला method था. ठीक है ना? इसके बाद हम देखेंगे दूसरा method चलिए. दूसरा method क्या है? हमें पता है कि किसी भी triangle में अगर एक medium खीज़ दें यहीं इसको equal कर रहे है, equal divide कर रहे हैं. तो इन दोनों का जो area है triangle का वो आपस में क्या होता है? बराबर होता है. यह तो पता ही आपको. तो बस यही method हम यहाँ पर use करने वाले हैं. तो यहाँ हम देख रहे हैं कि SO और OQ आपस में क्या है? बराबर है न? कुशन में दिया हुआ है. PR by set कर रहे है Q इसको. तो SOR का area triangle, SOR का जो area होगा, वो area of triangle, QOR की equal होगा. ठीक है न? तो SOR का area क्या हो जाएगा? 1 by 2 into 9.6 into OR into sine theta. ठीक है? एसी तरह यहाँ पर क्या हो जाएगा? 1 by 2 into 12.8 into OR into sine alpha. 1 by 2 से 1 by 2 कट गया? OR से OR कट गया? तो sine theta upon sine alpha क्या हो जाएगा? 12.8 upon 9.6 ठीक है? तो काटेंगे 8, 6 यानि 4 by 3. अब हम क्या करेंगे? triangle लेंगे P, S, Q. ठीक है? यहाँ पर sine low लगाएगे. sine low क्या कहता है? अगर sine alpha लिया है तो sine alpha के opposite side क्या लेंगे? 14.4. अगर sine theta लिया है तो sine theta के opposite side? X. यहाँ से sine theta upon sine alpha निकालेंगे तो कितना आएगा? X upon 14.4. यह value यहाँ पर पूट कर देंगे. तो हमारे पास क्या है है? X upon 14.4 is equal to 4 by 3. 3 से काटेंगे 3, 4, 3, 8, 9.2. यह दूसरा मैं तरता. ठीक है? अब मैं बताने वाला हूँ आपको generalization. ठीक है? इसका generalization क्या है? दिखान से देखेंगे हैं. यह बहुत important है. तो सबसे पहले एक cyclic oscillator बनाया है. P, Q, R, S. और PR जो है वो अब की बार SQ को bisect नहीं कर रही है. ठीक है? ना? वो किसी भी ratio में हो सकती है. क्योंकि generalize कर रहे हैं हम particular तो नाम दे नहीं सकते हैं कि यह equal है. तो अब हम side यहाँ पर let कर सकते हैं. यह A, A, B है, A, C है, A, D है. ठीक है? और आप इसको मालो कि यह X is to Y ratio में divide हो रहा है. ठीक है? तो फिर से वही चीज़ हो जाएगी. हम यहाँ पर let करेंगे. ठीटा, तो यह भी क्या हो जाएगा? ठीटा, यह alpha, यह भी हमारा क्या हो जाएगा? अलफा, ठीक है? अब हमें यह भी पता है कि कि किसी भी triangle में है, यह line है, यह A is to B में बट रहे है. ठीक है न? तो S का जो area होगा वो भी क्या हो जाएगा A और B ratio of area क्या हो जाएगा A to B, यानि कि जो भी base का ratio होता है वही area का ratio होता है ठीके न, क्योंकि height क्या होती ही constant होती है तो यहाँ पर भी वही चीज़े यानि कि triangle, area of triangle S O R upon area of triangle R O Q किसके equal हो जाएगा S O upon O Q ठीके न, तो यहाँ पर area of triangle S O R क्या है half into यहाँ पर क्या है C into O R into sine theta upon half into B into O R into sine alpha is equal to क्या हो जाएगा, S O कितना हो रपास X है, O Q कितना है Y है, ठीके अब जो कट रहा है काट दीजे हाफ से हाफ कट गया हुआ से हुआर कट गया तो मारे पास क्या है C upon B is equal to sine into sine theta upon sine alpha is equal to X upon Y ठीके न, अब फिर से हम लोग क्या करेंगे P S Q में sine low लगाएगे sine low क्या क्या करता है sine alpha upon A is equal to sine theta upon theta कि सामने क्या है, D तो यहां से sine theta upon sine alpha क्या जाएगा D upon A यह value यहां पर put कर देंगे तो final क्या जाएगे हमारे पास C into D upon B into A is equal to X upon Y यह हमारे पास final result आ गया इसी को हमें याद रखना है ठीके न अब अगर question में बोला जाए कि X और Y क्या है, अपसमें equal है तो X और Y equal हो जाएगे तो क्या हो जाएगा यह cut जाएगा तो हमारे पास C into D is equal to क्यों हो जाएगा A into B ठीके तो question में यही given था कि PR byset कर रहा है QS को तो direct हमारे पास answer क्या था X into SR is equal to PQ into QR वहाँ से हम direct X के लिए निकाल सकते थे ना हमें फिर similarity लगाना पड़ता ना हमें sign law लगाना पड़ता अगर हमें यह पता है ठीके तो यह दोनों point है आप आप लोग note कर सकते है ठीक है बहुत ही important point है तो चलिए I hope समाझ में आ गया हुआ next question की तरफ चलते हैं लोग question number 14 14 क्या दिया है दिया हुआ है if the graph of the equation X minus 7Y is equal to minus 42 intersect the Y axis अब देखे Y axis पर अगर कोई line intersect करेगी यह क्या है मारे पास यह Y axis यह X axis है अगर Y axis पर कोई भी line cut करेगी तो वहाँ पर X की value क्या होती है 0 और यहाँ पर Y is equal to 0 तो अगर कोई line है वो अगर Y axis पर cut करेगी तो alpha यानि कि जो भी हमारा X coordinate है वो 0 हो जाएगा यानि हमें अगर X coordinate 0 हो गया तो यह 0 हो जाएगा तो यहाँ से Y की value कितनी आजाएगी minus से minus कर गिया 6 यानि कि बीटा की value कितनी आगी 6 आगी ठीक है इसी दर ग्राफ of 6X plus Y minus 15 is equal to 0 intersect the X axis अब यहाँ पर X axis है तो Y क्या हो जाएगा 0 यानि कि यह delta है delta क्यों जाएगी 0 अब अब डेल्टा 0 हो गया तो Y 0 तो X की value कितनी आजाएगी 15 by 6 यानि कि 5 by 2 ठीक तो हमारे पास Y जो गामा है गामा की value कि जाएगी 5 by 2 तो value हमारे पास का निकानी alpha plus beta plus gamma plus delta alpha की value 0 यह 6 यह 5 by 2 यानि कि 0 plus 6 plus 5 by 2 plus 0 यानि कि 6 to 12 plus 15 17 by 2 आएगी चलिए next question दिखते है 15 देखिए 15 question लिखा हुए let A, B, C be the fractions as that A less than B less than C if C is divided by A C divided by A result is 5 by 2 which exceeds B by 7 by 4 यानि कि which किस के लिए आए है 5 by 2 के लिए 5 by 2 B से 7 upon 4 जादा है यानि कि B में अगर हम 7 by 4 add कर देंगे तो किया बैलेंस हो जाएगा भई, C ये जादा है ना ये value B से जादा है तो अगर B में हम लोग 7 by 4 add कर देंगे तो ये balance हो जाएगा अब यहाँ से B की value कितनी आ जाएगी 2 को मिल्टिप्लाइ कर देंगे यहाँ पर तो 10 मैनस 7 यानि 3 by 4 और हमारे पास क्या दिया है ये information दिए A प्लस B प्लस C विसकोल टू 23 अपॉन 12 यहाँ पर B की value इसमें put करेंगे यानि minus हो जाएगा उदर जाके तो 23 अपॉन 12 minus का 3 अपॉन 4 यहाँ पर 3 से multiply कर दीचे तो 23 मैनस 9 यानि की 14 अपॉन 12 यानि की 7 अपॉन 6 A प्लस C की value कितनी आ गई 7 upon 6 और यहाँ पर हम लोग पास क्या था C upon A is equal to 5 by 2 था तो यहाँ पर जो 7 है वो किसके equal है 7 upon 6 के तो 1 किसके equal हो जाएगा 1 by 6 के और value किसके निकालनी है C minus A 5 minus 2 3 3 की value निकालनी है 3 unit की value कर जाएगी 3 by 6 यानि की 1 by 2 चले इनेक्स question देखते है 16 लिका हुए है When X is added to each 2, 3, 30, 35 then the number obtained in this order are in proportion what is the mean proportion अभी तक क्या होता था SSE जब यह question देती थी यहाँ तक देती थी ठीक है और फिर बोलती थी what is the value of X तो फिर option से रख करके हम लोग आराम से निकाल सकते थे value अब यह वाला part add करने से question थोड़ा और मज़ेदार हो जया है लेकिन है वही पुराना लेकिन अब हम यहाँ पर एक method यूज करेंगे जिसे आप कोई भी value चाहे add करो और चाहे आप minus करो answer हमेशा आ जाएगा ठीक है तो माल लेते हैं वो number X है ठीक है माल लो चार number है A, B, C और D ठीक है इनमें हम X add कर रहे है और X add करने के बाद वो क्या हो जाते हैं यहाँ पास में proportion हो जाते हैं तो X की value क्या आएगी X की value हो आएगी mod A into D minus B into C upon A plus D minus B plus C बस इतना छोटा सा है formula ठीक है न तो यहाँ पर भी हम वही चीज़ अप्लाई करेंगे 2 into 35 70 minus 3 into 30 90 यह mod में रहेगा 2 into 30 35 37 minus 33 यानि यह कितना जाएगा 20 by 4 यानि 5 5 उमारे पास X की value हो आगी अब X की value यहाँ पर रखोगे तो 12 और 3 इन दोनों का mean निकलना है तो mean क्या होता है हमारे पास multiply करके under root निकलनों तो multiply के दोनों एक 36 यानि 6 आएगा यानि कि दो number है A और B उनका mean निकलना है mean proportion निकलना है तो mean proportion क्या होता है under root A B ठीक है यह होगे होगा चलिए next question देखते है चलिए 17 question देखते है the base of the right prism is trapezium okay the base of the right prism is trapezium whose parallel side are 11 and 15 and the distance between them is 9 if the volume of the prism is इतना height निकलनी है निकलनी है ठीक है तो volume क्या होता है prism का area of base into height ठीक है तो volume कितना है 173 1.6 area कितना है एक 1 by 2 into 11 plus 26 into 9 into edge ठीक है यहां से काटेंगे 13 13 13 13 4 33 39 4 33 39 2 30 0.2 ठीक है 9 से काटेंगे तो 9 1 4 0.8 एच की वेलू कितने आगई 14.8 ठीक है कुछ थानी इसमें बस formula था formula बेस question था चलिए next question देखते है 18 चलिए 18 question देखते है the ratio of the income of A to that B is 5 is to 7 they save saving at 4000 or 5000 expenditure of A is equal to 66 whole 2 by 3 percent इसको क्या लिसकते है 33 1 by 3 into 2 यानि 1 by 3 यानि की क्या हो जागा 2 by 3 ठीक है ना 2 by 3 of the expenditure of B यानि का अगर हम B को 3 मालें तो 1 कितना हो जाएगा 2 हो जाएगा ठीक है ना तो कुल मिला के हमें इनकी income total income बतानी है ठीक है तो सबसे पहले देखे तो अगर हम income में माल लो ये income आपर पास 5x और 7x है तो अगर हम income में saving हटा दें ठीक है तो expenditure का ratio आजाएगा ठीक है multiply कर देंगा 15x माइनस काड 12,000 is equal to 14x माइनस काड 10,000 14 इदर आएगा अदर आएगा X is equal to 2,000 X value 2,000 आगी तो total income of A and B कितना है 12x 12x कितना हो जाएगा 24,000 simple था ये भी चलिए next question देखते है 19 ये question हर shift में आए हुगा है ठीक है तो पढ़ते है the average of 13 number is 47 and the average of first 3 number is 39 and the next 7 is इतना 11th दो के दियो average of first 3 number यानि कि 3 numbers का average कितना है 39 7 number का average कितना है 47 11th number is 17-10 हो गए न यानि 11th number 12th number और 13th number के बारे में बताया गया है कुछ relation दिया है और इन सभी का average कितना है 47 ठीक है न बुले कि 11th number is 2 times the 12th number माल लेते हैं ये 12th number x है तो 11th number क्यों हो जाएगा 2x हो जाएगा and 12th number is 3 less than 30 number यानि 12th number 13 से 3 कम है यानि कि x प्लस 3 जाथ होगा 13 number what is the average of 11 and 13 number ठीक है हम लोग माल लेते हैं कि 11, 12 और 13 इन तीनों का average कितना है 47 तो इन तीनों का sum कितना हो जाएगा 47 into 3 ठीक है अब हम में क्या करना है यहां से कम जादा देखना है कि मतलब deviation से कितना कम और जादा है हमारा actual जरूरी नहीं कि हमने जो माना है वो actual value कुछ और भी हो सकती है तो वो चीजन चेक करता है यह देखते हैं कि 47 से कितना कम है 47 से 8 कम है तो 1 में कम है तो 3 नमबर है न टोटल तो 3 में total if it कितना हैगा minus 24 यहां पर 47 से 49 2 जादा है तो 2 कितने में जादा है 7 नमबर में जादा है यहनि कितना है 14 तो overall अगर देखें तो हमरे पास minus 10 की कमी है अभी भी तो यहां पर इसको balance करने के लिए क्या होगा यहां पर 10 जादा करना पड़ेगा इसका मतलब इन 3 का जो sum आएगा वो यह आएगा ठीक है न तो 3 का sum कर देते हैं यहां पर 2x plus x plus x यहनि कि 4x 4x plus 3 3 को अधर ले जाएंगे और यह कितना जाएगा साथी कई साथी बाहरा 141 155 तो अधर क्या जाए कि 150 minus 3 यानि कि 148 x is equal to 431 476 37 ठीक है फिर क्या बोला किया है हमारे x की values 37 आगी है फिर बोला है what is the average of 11th and 30 number 11th और 30 number का sum कितना आएगा 3x plus 3 average आएगा 1.5x plus 1.5 यानि कि 1.5x plus 1 1.5x कितना है 37 138 तो 38 का डेड़ गुना यानि कि 99 करेंगे तो 57 ठीक है चलिए नेक्स कॉशन देखते है यह मारा लास्ट कॉशन है आच का आज के सेशन का देखते है a shopkeeper bought 120 quintal of wheat 20% of it was sold at 25% loss at what percent gain should he sell the rest to gain 25% on the whole transaction हमें यह पकड़ना है इससे मतलम नहीं है ठीक है 25% of it यानि कि total माल लेता है यह क्या होगा 1 upon 5 यानि 5 total है तो 5 total माल लो तो यह 1 और यह 4 में ब्रेक हो जाएगा तो 1 को loss में बेचा है 25% at what percent gain should he sell the rest यानि इस पर हमें नहीं पता है कितना so that total gain कितना हो जाएगा 25% बस कुछ नहीं करना है यहाँ पर 25 minus का यह 4x is equal to 125 तो 4x कर जाएगा 150 तो x कितना हो जाएगा 150.4 यानि कि 75 by 2 यानि कि 37.5 ठीक है तो चलिए इसी last question के साथ मैं आप से विदा लेता हूँ next video में हम लोग 20 to 40 questions करेंगे तो यह हमारी series continue रहेगी अगर आपको इस video से related कोई भी questions पर doubt हो या फिर जहां नहीं समझ में आया हो आपको तो आप हमें email कर सकते हैं अगर आपको इस video अच्छा लगा हो तो subscribe and share जरूर करिए यह हमारा telegram group है यहाँ आपको upcoming videos की link PDF बगेरा update आपको मिल जाएंगे तो चलिए मिलते हैं next video में thank you for watching